आपका स्वागत है हमारे इस एपिसोड में। आज हम एक रोचक और ज्ञानवर्धक विषय पर चर्चा करेंगे, नौकरी बनाम व्यापार। यह विषय आज की दुनिया में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के दिमाग में यह सवाल होता है कि क्या उन्हें नौकरी करनी चाहिए या अपना व्यापार शुरू करना चाहिए। हम सभी जानते हैं कि नौकरी करना और व्यापार शुरू करना दोनों ही अलग अलग लाभ और चुनौतियाँ लेकर आता है। हम पहले नौकरी के फायदे और उसकी सीमाओं पर बात करें। नौकरी करने के फायदे शायद सबको पता होंगे। पहला फायदा है निश्चित वेतन प्राप्त करना। नौकरी आपको मासिक या सालाना वेतन देती है, जिससे आपके आर्थिक स्थिति पर निर्भरता कम होती है। दूसरा फायदा है नौकरी के दौरान अनुभव और कौशल की गहराई। आप अपने क्षेत्र में विशेषज्ञता प्राप्त करते हैं और अन्य लोगों के साथ काम करने का अवसर प्राप्त करते हैं। तीसरा फायदा है सुरक्षितता का अनुभव करना। नौकरी आपको सुरक्षित महसूस कराती है क्योंकि आपका वेतन और अन्य लाभ कंपनी द्वारा प्रदान किए जाते हैं। हालांकि नौकरी की सीमाएं भी हैं। नौकरी में आपको अपने सीमित समय के अनुसार काम करना होता है और आपकी आवाज़ न केवल कंपनी द्वारा सुनी जाती है, बल्कि आपके उच्चाधिकारी भी आपको नियंत्रित कर सकते हैं। आपको नौकरी में अधिकार और निर्णय का पूरा हक नहीं मिलता है। इसके अलावा नौकरी करने में थकान और तनाव भी हो सकता है, जिसके कारण स्वास्थ्य पर असर पड़ सकता है। अब हम व्यापार के बारे में बात करेंगे। व्यापार करने के फायदे भी कई होते हैं। पहला फायदा है आपकी खुद की निर्णय शक्ति। जब आप अपना व्यापार शुरू करते हैं तो आपके पास निर्णय लेने की पूरी स्वतंत्रता होती है। दूसरा फायदा है अनलिमिटेड कमाई का अवसर। व्यापार में आपकी कमाई आपकी मेहनत और समर्पण पर निर्भर करती है और आप अपनी मेहनत के हिसाब से बढ़ सकते हैं। तीसरा फायदा है स्वतंत्रता और उच्चतम आत्मसंतुष्टि का अनुभव करना। व्यापार में आप खुद का अधिकारी होते हैं और अपने विचारों को अमल में लाने की स्वतंत्रता प्राप्त करते हैं। हालांकि व्यापार करने के भी कुछ नुकसान हो सकते हैं। यह आपकी प्रारंभिक निवेश की आवश्यकता, बड़े स्तर पर प्रतिस्पर्धा और संचालन के लिए अधिक जिम्मेदारी लेने का मतलब कर सकता है। व्यापार में सफलता प्राप्त करने में समय और मेहनत की भी आवश्यकता होती है। इस पॉडकास्ट एपिसोड में हमने देखा कि नौकरी और व्यापार दोनों के अपने फायदे और नुकसान हैं।
जो विचारशील व्यक्ति हैं, वे अपने उद्यमी और नौकरी वाले चरित्र की पहचान करके अपनी रुचि और प्राथमिकताओं के आधार पर एक निर्णय ले सकते हैं। यहाँ हमारा एपिसोड समाप्त हो रहा है। हमें उम्मीद है कि यह एपिसोड आपको समझने में मददगार और मनोरंजक रहा होगा। धन्यवाद इस पॉडकास्ट को सुनने के लिए। हम जल्द ही एक नया एपिसोड के साथ वापस आएँगे।